डाली उपर सोता, हरी मिर्ची खाता नहीं, नहीं, हरी मिर्ची तीखी लगती है बुडिया अरे बदमाश, ऐसे कौन बात करता है? मैं करता हूँ ऐसी बात नहीं करते, अच्छे से बात करते हैं ठीक है, पर मैं तुम से बात नहीं करूँगा क्यों? तुमने कहा ना अच्छे से बात करते हैं लेकिन तुम तो बात बुरी हो बुढिया अरे मैंने तेरा क्या भी गाड़ा है रे मिठ्धू कल ही पड़ोसी की छत पे सुख रही डाल ले आई थी तुम सावन का महीना पवन करेश और डाल उठा के लिए आई बुढिया कैसी चोर अरे अरे मिठ्धू चक्रवर्ती इतने जोर से मत बोल सब सुन लेंगे मेरी एक शर्त है अब बेट तो तो ते कहीं के चल बोल एक तो मुझे देख के कोई सीटी नहीं मारेगा मुझे पसंद नहीं है दूसरा मैं घर में रहूंगा पिंजरे में नहीं अहां चले मान लोंगी पर कहीं उड मत जाना पागल हूं क्या यहाँ पोपट को फोकट में खाना मिलता है तुम मेरी शर्ट मानती हो जंगल में दंगल करने क्यों जाना जब इधर ही मंगल हो रहा हूं तो तू तो बहुत चतूर है रे हाँ हाँ सीखो कुछ मुझ से अरे ज्यादा चोच मत चला ले पिंजरे से बाहरा आ जा और जोर से मत बोलना चोरी के बारे में बाबु जी सुन लेंगे तो लड़ाई हो जाएगी घर में तू चाता है कि घर में लड़ाई हो हाँ चाता हूँ चाता हूँ लड़ो लड़ो बहुत मसाएगा लड़ते हुए लोग बेवकूफ लोग मुझे अच्छे लगते हैं अरे राम राम राम, काईसा मिठ्व है रे तू? बुढिया बुढिया रोटी, जोरी करती, खोटी, राम राम करती, पर उल्टे काम करती ए मिठ्व, अंदर कर दूँगी, बहा निकल के जबान फड़ फड़ाएगा, तो पेंजरे में पंक फड़ फड़ाने पड़ेंगे, समझे? माफी चाता हूँ बुढिया, माफ कर दो, और ये बुढिया बुढिया मत बोला कर मुझे हाँ हाँ, शीला, बहा तो जमान है ना तू, कल ही तो घुटने में दर्द था, वैसे एक बात पता, जब तेरा सर दर्द होता है, तो तू बाम घुटने में लगाती है, क्या? क्यों वे? ऐसा क्यों पूछ रहा है? क्योंकि तेरा सर तेरे गुटने में है ना बुडिया तबी वहाँ बाबुजी आ जाते हैं अरे क्यों रहे मिठो चक्रवर्ती तुम पिंजरे के बाहर जमानत हो गई मेरी अरे वारे वा चल अच्छा है बाहरी रहना पर उड़िना मत अरे फिकर नाट तुम जैसे धर्मात्मा आत्मी को छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगा पर चापलू से मत कार भजाने कार नहीं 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 पहले भोजन करूंगा मिठो खाने लगता है सतीश को देखने लड़की वाले आ रहे हैं परसो अरे इतनी जल्दी मुझे बहुत सारे काम करने पड़ेंगे अरे असा क्या करना है अरे देख की लिस्ट भी तो बनानी है कार लूंगी दस लाख नगद लूंगी जेवर, LCD, TV, डबल डोर फ्रीज, सोफे, फर्निचर अरे तुमको पता है ना देख लेना पाप है एक बार पाप करके अगर जिन्दगी भर का ऐशो आराम मिले तो ऐसे पाप अच्छे ही होते हैं जी मुझे तो शर्म आती है तुम्हें अपनी पत्नी कहते हुए अरे ठीक है ना तो पत्नी की जगए वाइफ बोल दिया करो अरे मैं तुमको अपनी धरम पत्नी मानता था पर तुम तो बे शरम पत्नी निकली अरे मिट्टू चुपो जा मेरे सामने से चली जाओ अरे आपकी पीछे खड़ी हो जाओंगी तो बोलेंगे के पीट पीछे बाते करती है वाब बढ़िया वाब बढ़िया जोक ठोको ताली बिट्टू चुप देखिये जी मैं तो दहेज भी लूँगी और बहु से काम भी करवाऊंगी रोक सको तो रोक लो रोकना ही नहीं चाता चली जाओ यहांसे बाबा बढ़िया जोक लेकिन उत्मा मजा नहीं आया एक और सुनाओ मिट्टू चुपो जाओ मा वहां से चली जाती है शाम को घरवाले महा भारत देख रहे हैं मिट्टू ये धर्मराज युदिष्टिर है जूठ नहीं बोलते थे हमेशा सच बोलते थे तू भी ना हमेशा सच बोला कर सच बोलने से क्या होगा अरे पुणिय मिलेगा स्वार्ग मिलेगा अरे तुम से क्या मिलेगा अभी की बात करना बुड़े तू है तो तोता लेकिन शायद तुझे किसी लोमडी रेपाला है छी छी यार अपनी पत्नी को लोमडी बोल रहे हो आरे मैं तब की बात करा हूं जब तू जंगल में रहता था नहीं, नहीं उसी को बोल रहे थे रोको अभी लड़ाय करता हूं, अभी करता हूं आरे ओतो ते अच्छा यह ले ये टौफी ले ले और अच्छी और सच्छी बात किया कर रोज टॉफी मिलेगी ठीक है पक्का हाँ हाँ पक्का दो दिन बाद घर पे सतीश को देखने लड़की वाले आते हैं हाँ जी कितने लोग है घर में मैं सतीश और सतीश के बाबुजी हाँ हाँ बुडिया कर दे पराया मुझे मैं भी तो इस गर का हूँ ना अरे हाँ ये है मिठ्च चक्रवर्थी अरे वाँ कितना प्यारा पेरट है ये पेरट क्या होता है मिठ्च को इंगलिश में पेरट कहते हैं ये सतीश तो मुझे इंगलिश में इडियाटी कहता है सतीश को इंग्लिश नहीं आती, इंग्लिश नहीं आती देख बुढिया, तेरा पैसा डुबा रहा है तेरा बिट्टा बिट्टू, हम बात कर ले या तू ही करगा, अरे चुप भी रहना धुड़ी देर हमें तो लड़की पसंद है जी, सतीश को भी पसंद है लड़की से भी पूछ लो एक बार, उसको तुम पसंद हो या नहीं आरे चुप कर मुए, बना दूँगी एक क्या? अब टॉफी, टॉफी देंगी, ये खा और चुप रहा सच के आवाज दबाने के लिए रिश्वत दी जा रही है तुम्हें क्या लगता है, एक टॉफी से तुम मुझे खरीद लोगी? दो टॉफी लोगा बहन जी, आपकी कोई मांग हो तो अरे मां जी, मांग तो लड़की की रहती है, है ना, जो लड़का भरता है अरे सतेश बेटा, तु रहने दे नई, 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 मांग तो नहीं है, पर पर क्या बहन जी? पर पर क्या? पर पर क्या बोलिये ना पर दहेज लोगी, दहेज लोगी अरे चुप मिठो, वन आज ही जंगल में छोड़ाऊंगा अरे कल तो यो दिश्टिर बनने का, सच बोलने का बोल रही थे आपकी टॉफी खाई है, जूठ नहीं बोलूँगा अरे बेटा, मिठो देखिए, देखिए, बुडिया को कार चाहिए क्योंकि सतिश की हैस्य तहीं है करीटने की बुडिया को डबल डोर फ्रीज चाहिए, दस लाक रुप्या भी चाहिए क्योंकि जैसे बेबी को बेज पसंद है वैसे ही बुडिया को कैश पसंद है फ्रीट पुकट का एश पसंद है मिठो, अब तो तेरी खैर नहीं है बुडिया, तेरे हाथ नहीं पहुचेंगे ज्यादा नाटक किये तो छत पैसे जो चोरी की थी वो भी पता दूँगा चोरी? हाँ हाँ, पडोसियों की डाल चुरा लेती है और पकाते वक्त शिकायत पे करती है कि कैसी सस्ती डाल खाते हैं पडोसी और पता है, अब तक इस गर में काम वाली बाई क्यों नहीं आई? क्यों नहीं आई? क्योंकि तुमारा इंतजार था मिठ्टु की बात सुनके लड़की वाले वहां से चले जाते हैं अरे क्या बिगाड़ा था रे हमने तेरा एक तो तुझे पाला, खाना खिलाया, तेरी हर शर्त मानी फिर भी तुने हमारा काम विगाड़ा सच बोलना चाहिए बढ़िया, बाबुजी ने कहा था अरे ठीक ही तो है, लड़की को जूट बोलके इस घर में ले आते तो पापी लगता न शाबाश मिठू, चाहे खुद का नुकसान हो रहा हो, पर हमेशा सच बोलना चाहिए अरचल चल बुटे, अपने बाब को बच सिखा तुझे सच बोलना तो सिखा दिया, अब तेरी बत्तम मिज़ी भी छुडवानी पड़ेगी मुझे चलो, मैंने सच बोला, अब तुम अपना वादा भी निभाओ, टौफी कहा है मेरी बाबुजी मिठू को टौफी देते हैं, टौफी खाते हुए मिठू बोलता है मिठू मिठू तो ओता, मिठी टौफी खाता, किसी से नहीं डरता, सच्ची बात करता